बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज की वीडियो में एक बहुत ही ज़बरदस्त सा स्क्रब शेयर कर रही हूँ। चीनी से इस स्क्रब को हम बनाएंगे। सिर्फ दो चीज़ें इस स्क्रब में इस्तेमाल होंगी और इस स्क्रब का रिज़ल्ट इतना ज़बरदस्त मिलेगा आपके स्किन पर। अगर हैं ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स तो वो भी इससे रिमूव होंगे, डेड स्किन रिमूव होगी और आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, वाइट, ब्राइट और ग्लोइंग होगी। तो किस तरीके से स्क्रब को बनाना है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। होममेड स्क्रब बनाने के लिए आपको चाहिए होगी चीनी। चीनी अगर बहुत ज़्यादा मोटी है तो आपने उसे हल्का सा पीस लेना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा मोटी चीनी इस्तेमाल नहीं करनी। दूसरी चीज़ जो इसमें जाएगी वो है नारियल का तेल, कोकोनट ऑयल, ठीक है। एक चम्मच चीनी एक बाउल में डालेंगे और कोकोनट ऑयल हम इतना डालेंगे कि जिससे ये एक स्क्रब सा बन जाए जो इजीली हम अपने फेस पे अप्लाई कर सकें, ठीक है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और एक स्क्रब बना लेंगे। अब आपने अपने धुले हुए चेहरे पर कच्चे दूध या दही से एक से दो मिनट तक बिल्कुल हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में अपने चेहरे पर क्लिनजिंग करनी है। क्लिनजिंग करने के बाद आपने अपने फेस को साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद आपने ये घर का बना हुआ स्क्रब अपने चेहरे पर लगाना है, ठीक है। अच्छा जी, स्क्रबिंग आपने जब भी अपने फेस पे करनी है तो बिल्कुल हल्के हाथों से करनी है, बहुत ज़्यादा रगड़ रगड़ के आपने स्क्रबिंग नहीं करनी। और स्क्रब आपने हफ्ते में सिर्फ एक बार ही करना है। रिज़ल्ट आप देख के खुद हैरान रह जाएंगे। एक से दो मिनट तक ही आपने स्क्रबिंग करनी है, इससे ज़्यादा स्क्रबिंग नहीं करनी। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।